नरेंद्र मोदी के संवाद कार्यक्रम परीक्षा पे चर्चा बर दस लाख बत्तीस हजार ले जादा विद्यार्थी मन ह पंजीकरण कराय हे। ए कार्यक्रम बर दू लाख साठ हजार ले जादा शिक्षक अउ बयानबे हजार ले जादा माता पिता मन ह घलो पंजीकरण कराय हे। परीक्षा पे चर्चा कार्यक्रम लइका मन के तनाव ल दुरिहा करे के उद्देश्य ले प्रधानमंत्री के नेतृत्व म शुरू करे गे बड़का अभियान के एक ठिन हिस्सा हरय। छत्तीसगढ़ लोक सेवा आयोग ह राज्य सेवा प्रारंभिक परीक्षा के परिणाम जारी कर देहे। ए परीक्षा बीते चौदह फरवरी के प्रदेश के आने आने परीक्षा केंद्र म आयोजित करे गे रिहीस। जारी परिणाम के अनुसार मुख्य परीक्षा बर कुल दू हजार सात सौ तिरसठ उम्मीदवार के चयन होय हे। खबर के मुताबिक ए बखत प्रदेश म इक्कीस सेवा बर एक सौ पचहत्तर पद म भर्ती बर परीक्षा ले जावत हे। भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश कार्यसमिति के बइठका काली रायपुर के कुशाभाऊ ठाकरे परिसर स्थित पार्टी कार्यालय म आयोजित करे गीस। बइठका म प्रदेश के प्रभारी डी पुरंदेश्वरी ह कहिन कि भाजपा के भविष्य ल पार्टी कार्यकर्ता ही निर्धारित करथे। एखर सेती सबो कार्यकर्ता जोर शोर ले पार्टी के कारज म जुट जाय। उहें भाजपा के राष्ट्रीय सह संगठन महामंत्री शिवप्रकाश ह समापन सत्र ल संबोधित करत कहिन कि कार्यकर्ता संवेदनशीलता, समर्पण, सेवा भाव अउ सामूहिकता के सूत्र म काम करही त ओमन ह जरूर सफल होही। बइठका म भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष अउ पूर्व मुख्यमंत्री डॉक्टर रमन सिंह ह कहिन कि जब ले कांग्रेस के सरकार सत्ता म आए हे तब ले प्रदेश म रेत माफिया, भू माफिया अउ कोल माफिया सक्रिय होगे हे। ओमन कहिन कि एकजुटता के संग कांग्रेस सरकार के नीति के खिलाफ भाजपा कार्यकर्ता आंदोलन करही। उहें नेता प्रतिपक्ष धरमलाल कौशिक ह कहिन कि राज्य सरकार ह छब्बीस महीना के कार्यकाल के बीते के बाद घलो जनहित के कार्य नइ करे हे। ओमन कहिन कि प्रदेश म अपराध के घटना बाढ़े हे। आकाशवाणी रायपुर के भवन म आज संझा प्रथम मंजिल म आगी लगे रहिस। ए आगी श्रोता अनुसंधान प्रकोष्ठ के कक्षा म लगे रहिस। बाद म फायर ब्रिगेड ह ए आगी ल काबू म पा लिस। ए घटना म काखरो जनहानि नइ होय हे। कुछ एक रिगार्ड ल छोड़े के बाद छोड़ के जादा नुकसान नइ होय हे। केंद्र सरकार ह आज कहिन कि फिलहाल उखर कच्चा तेल, पेट्रोल, डीजल, विमान ईंधन अउ प्राकृतिक गैस ल जीएसटी के दायरा म लाय के कोनो प्रस्ताव नइ हे। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ह आज लोकसभा म बतइन कि जीएसटी परिषद ह घलो ए बारे म कोनो सिफारिश नइ करे हे। पूरक प्रश्न के जवाब देवत केंद्रीय वित्त मंत्री राज्यमंत्री अनुराग ठाकुर ह कहिन कि केंद्र अउ राज्य ल मिलाके डीजल अउ पेट्रोल के कीमत कम करे के उपाय करना चाही।
राष्ट्रीय कृमि मुक्ति कार्यक्रम के तहत आज ले प्रदेश म कृमि मुक्ति सप्ताह मनाए जात हे। 22 मार्च तक चलइया ए अभियान के दौरान 19 बछर तक के लइका अउ किशोर मन ल आंगनबाड़ी कार्यकर्ता अउ मितानिन मन डहार ले घर घर जाके एल्बेंडाजॉल के दवाई खिलाए जावत हे। इही कड़ी म धमतरी जिला के मुख्य चिकित्सा अउ स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर डी के तुर्रे ह बतइन कि आंगनबाड़ी केंद्र मन म अउ सरकारी स्कूल के करीबन पचास हजार लइका मन ल कृमि संक्रमण ले बचाय बर एल्बेंडाजॉल के गोली खिलाए जावत हे। छत्तीसगढ़ी समाचार बुलेटिन आप मन आकाशवाणी रायपुर ले सुनत हव।
छत्तीसगढ़ के खबर ले हे आपके वास्ता अउ खबर के विश्वसनीयता ले हे हमर वास्ता। आकाशवाणी समाचार रायपुर के प्रादेशिक समाचार बुलेटिन के संगे संग हमर समसामयिक कार्यक्रम आप रेडियो के संग अपन मोबाइल म घलो सुन सकत हव। आकाशवाणी समाचार फेसबुक, ट्विटर और यूट्यूब में घलो हावय। हमर फेसबुक पेज हरे Chhattisgarh news on AIR, Twitter handle CG AIR news और हमर यूट्यूब चैनल हरे Chhattisgarh एआईआर न्यूज। तो अब रेडियो के संगे संग आपके मोबाइल के माध्यम ले हम आप तक पहुंचत हन। छत्तीसगढ़ के हर खबर बर सुनत रहो आकाशवाणी समाचार।
अब आगू बाढ़बो बांचे समाचार कोति। सतनाम पंथ के प्रवर्तक बाबा गुरु घासीदास के जन्मभूमि अउ तपोभूमि गिरौदपुरी धाम म तीन दिवसीय गुरुदर्शन मेला अवइया 18 मार्च ले शुरू होही। ए मेला म राज्य के आने आने जिला के संग देश विदेश के श्रद्धालु शामिल होही। मेला आयोजन समिति के अध्यक्ष अउ गुरु गद्दी नसीन विजय कुमार गुरु अउ प्रदेश के कैबिनेट मंत्री गुरु रुद्र कुमार ह कोरोना संक्रमण ल देखत गिरौदपुरी मेला के दौरान श्रद्धालु मन ले विशेष सावधानी राखे के अपील करे हे। मेला म ए बखत कोनो तरह के सांस्कृतिक कार्यक्रम आयोजित नइ करे जाही। धमतरी जिला म पाछू रतिहा होय सड़क हादसा म दू झिन लोगन के मउत होगे। उहें ग्यारह आने आने लोगन घायल होगे। मिले खबर के मुताबिक राष्ट्रीय राजमार्ग क्रमांक तिरालीस म संबलपुर के तीर एक ठिन निजी ट्रेवल्स के बस अनियंत्रित होके पलट गे। ए हादसा म चालक अउ परिचालक के मौत होगे। हादसा म घायल ग्यारह लोगन ल धमतरी के जिला अस्पताल म भर्ती कराए गे हे। एति जांजगीर चांपा जिला के जोंगरा गांव म एक ठिन तेज रफ्तार ट्रक ह अनियंत्रित होके सड़क किनारे खड़े मोटरसाइकिल ले टकरा गे। ए हादसा म एक झिन युवक के मौत होगे अउ एक झिन युवक घायल होगे। उहें इही जिला के सिवनी अउ पाली गांव के बीच सड़क किनारे खड़े ट्रक ले मोटरसाइकिल सवार युवक टकरा गे। ए घटना म एक झिन युवक के मौत होगे, उहें दू झिन आने युवक घायल होगे।
कोरोना महामारी के जोखिम बुजुर्ग मन ला अधिक हे। एला ध्यान में राखत राज्य सरकार शुरू ले बुजुर्ग के प्रति संवेदनशील रहे हे। प्रदेश म कोविड 19 टीकाकरण अभियान के तहत बुजुर्ग मन ला टीका लगाए जात हे। इही क्रम म समाज कल्याण विभाग द्वारा संचालित वृद्धा आश्रम म निवास करइया बुजुर्ग मन ल घलो कोरोना संक्रमण ले बचाय बर टीका लगाए जावत हे। ए वृद्धाश्रम के 116 बुजुर्ग मन ल कोरोना टीका लगाए जा चुके हे। छत्तीसगढ़ राज्य महिला आयोग डहार ले दुर्ग जिला ले प्राप्त मिले 21 प्रकरण के सुनवाई 22 मार्च के कलेक्ट्रेट के सभाकक्ष म करे जाही। राज्य महिला आयोग के अध्यक्ष डॉक्टर किरणमयी नायक प्रकरण के सुनवाई करही। संबंधित पक्षकार ल निर्धारित तिथि म सुनवाई हेतु उपस्थित होय बर कहे गे हे। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर म मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल के महिला आयोग डहार ले महिला मन के आवेदन बर व्हाट्सएप ऐप नंबर जारी करे गे हे। अब महिला WhatsApp call centre mobile number हेवय नौ शून्य नौ आठ तीन आठ दू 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 पाँच के माध्यम ले संपर्क कर सकथे या मैसेज या वॉइस मैसेज के माध्यम ले आवेदन पत्र, शिकायत, सुझाव प्रेषित कर सकथे। आखिर म प्रमुख समाचार एक घांव फेर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के संवाद कार्यक्रम परीक्षा पे चर्चा बर दस लाख बत्तीस हजार ले जादा विद्यार्थी मन ह पंजीकरण कराए हे। छत्तीसगढ़ लोक सेवा आयोग ह राज्य सेवा प्रारंभिक परीक्षा के परिणाम जारी कर दे हे। भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश कार्य समिति के बइठका काली रायपुर के कुशाभाऊ ठाकरे परिसर स्थित पार्टी कार्यालय म आयोजित करे गीस। छत्तीसगढ़ी समाचार बुलेटिन इहें सिरावत हे। जय जोहार।